नमस्कार दोस्तों मैं राकी शुक्ला है आप सभी का अपने चैनल में स्वागत करती हूं तो दोस्तों जैसे कि हमने पिछली वीडियो में इसे एट कुश्चन किया था तो सी के जैसे हमारा नाइन कुश्चन है उसको आप खुद सॉल करना है अब नहीं है तो इसको कमेंट लिखके बैजना तो आप हम 10 कुश्चन करेंगे इसमें पॉला है फाइंट दो मिसिंग टर्म इन फॉलविंग टेवल तो इसमें फारवर्ड टेवल बनाते हैं इसमें तो इसमें आपको फार्मूला पुट लगाने की जरूती नहीं है पूंसिग टर्म के लिखना होता है तो यह हमारी x की value दे रखी है f की fx की value दे रखी है अब हमें f3 की निकालनी है क्योंकि यह हमारे पास 3 missing term है तो इसकी जगह पर हम a मानेंगे तो यहां पर हम a लिख लेते हैं तो आप निकालेंगे डेल fx तो देल fx निकालेंगे तो पहले इसमेंस इसको minus करेंगे तो 3 minus 1 इसमें इसको करेंगे 9 minus 3 और a minus 9 81 minus a next में कर लेंगे डेल उसकार fx तो अब इसमें हो जाएगा 2 तो यहां पर 2 यहां पर हो जाएगा 5 तो अब हो जाएगा हमारा 6 minus 2 तो यहां पर हो जाएगा 4 यहां पर हो जाएगा हमारा a minus 9 minus 6 और यहां पर हो जाएगा हमारा 81 minus a minus a plus 9 अब हम दिकालेंगे डेल qfx तो next नकालेंगे अब इसमेंस इसको minus करेंगे तो यहां पर minus की 15 हो जाएगा और 4 और हो जाएगा minus की तो यहां पर हो जाएगा a minus 19 और ऐसे इसमेंस इसको करेंगे तो यहां पर हो जाएगा minus की 3 है क्योंकि यह हमारी minus minus 2 है और यहां पर भी minus की हो जाएगा इसमेंस इसको करेंगे तो तो यह minus की 3 है और plus की हो जाएगी हमारी यह प्लस की हो जाएगा प्लस 124 तो अब हम इस equation को इधर लिख लेते है माइनस की 4 a प्लस की 124 तो यहां पर यह minus की 4 a इकल हो जाएगी minus की 124 तो यह minus से minus कैंसल हो जाएगा तो एककल हो जाएगा 124 अपन 4 तो एक ही वैलो हमारे पास हो जाएगी 31 तो आइए देखते है आंसर 10 question है हमारा 10 question का F3 की वैलो 31 है यही हमारा answer आया है तो thanks for watching and please share it and please subscribe